ओम शांति। आज 18 जनवरी 2023 के मधुर महावाक्य हैं। कुछ महावाक्य साकार के हैं, कुछ अव्यक्त महावाक्य हैं। आज का दिन यज्ञ के इतिहास में बहुत विशेष दिन है, जबकि यज्ञ पिता, आदि पिता, आदि देव, पिता श्री ब्रह्मा बाबा का स्मृति दिवस है, जो पूरे विश्व में वर्ल्ड पीस डे के रूप में मनाया जा रहा है। प्रजापिता ब्रह्मा, जिन्हें आदि देव कहते हैं, जिनके माध्यम से स्वयं निराकार परमात्मा ने सत्य ज्ञान दिया, ज्ञान के अनेक रहस्य उद्घाटित किए। आज के दिन उन्होंने अपनी भौतिक देह त्याग संपूर्णता को प्राप्त किया, जिनका पहले नाम दादा लेखराज था। 1876 में जन्म हुआ। निराकार परमात्मा की परवेशता से उन्होंने संपूर्ण ब्रह्मा बनने तक का सफर तय किया। 18 जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर के दिन उन्होंने अपनी भौतिक देह का त्याग किया। अंतिम महावाक्य उचारे, निराकारी, निर्विकारी, निरंकारी। निराकारी स्वरूप में रहना, आत्मिक स्वरूप में टिके रहना। निराकारी बनने से निर्विकारी बन जाएंगे, विकारों से परे हो जाएंगे। अहंकार जरा भी स्पर्श ना करे, इसलिए निरंकारी बनना है। आज के दिन साइलेंस में रहेंगे, अव्यक्त मिलन भी करेंगे। संध्या काल में बुद्धि से चार धाम की यात्रा करते रहें। कभी बाबा का कमरा, कभी बाबा की कुटिया, कभी हिस्ट्री हॉल, तो कभी शांति स्तंभ। शांति स्तंभ पर लिखी बाबा की शिक्षाओं को अपने हृदय में अच्छे से नोट करेंगे। बाबा ने जो अंतिम शब्द कहे, हम सब के जीवन को कमल पुष्प समान बनाया और ये कहा, याद की यात्रा में रहो। इन सब बातों को स्मरण करते रहेंगे। साइलेंस में रहने से हम बाबा के गुणों को, विशेषताओं को याद करते हुए निरंतर ये अनुभूति करेंगे, आज भी बाबा हमारे साथ है, साथ थे, साथ हैं, सदा साथ रहेंगे। अभी हम उन्हें बाप दादा कहते हैं, ब्रह्मा बाबा और शिव बाबा दोनों आज भी हम सबकी सेवा में हैं। हम सबको भी आप समान बनाने का पुरुषार्थ करा रहे हैं। संध्या काल में हम सब अव्यक्त मुलाकात करेंगे, बाबा के महावाक्य सुनेंगे। आज की मधुर मुरली में बाबा ने याद की यात्रा का महत्व समझाया। फॉर एवर आपको आत्म अभिमानी बनना है।
वाह सतगुरु वाह, वाह ड्रामा वाह, वाह मेरी तकदीर। एक की याद से प्योर बन जाना है। फॉर एवर प्रैक्टिस करेंगे आत्म अभिमानी बनने की। बाबा की याद से विकर्मों का बोझा उतार देंगे। सुनते हैं एकाग्र होकर बाबा के महावाक्य। पिता श्री जी के पुण्य स्मृति दिवस पर बाप दादा के मधुर महावाक्य। क्वेश्चन है, भविष्य के लिए बच्चों ने बाबा से कौन सा सौदा किया है? उस सौदे से संगम पर कौन सा फायदा है? भविष्य के लिए बच्चों ने बाप से कौन सा सौदा किया है? उस सौदे से संगम पर कौन सा फायदा है? देह सहित जो भी कुछ कखपन है सब कुछ बाबा को अर्पण करके बाबा को कहते हो, बाबा हम आपसे फिर वहाँ भविष्य में सब कुछ लेंगे। यह सबसे सच्चा सौदा। इससे तुम्हारा बाबा की तिजोरी में सब कुछ सेफ हो जाता है और अपार खुशी रहती है कि अभी हम थोड़े समय के लिए हैं, फिर अपनी राजधानी में होंगे। तुमसे कोई पूछे तो बोलो, वाह हम तो बेहद बाप से बेहद सुख का वर्षा ले रहे हैं। अभी हम एवर हेल्दी वेल्दी बनते हैं। इस समय हम एवर हेल्दी वेल्दी बनते हैं। ओम शांति। रूहानी बाप रूहानी बच्चों को समझाते, मीठे बच्चे जब यहाँ कर बैठते हो तो आत्म अभिमानी हो, बाबा की याद में बैठो। यहाँ जब बैठते हो आत्म अभिमानी होकर बाबा की याद में बैठो। ये अटेंशन तुम्हारे लिए फॉर एवर है। जब तक जीते हो बाबा को याद करते रहो। याद नहीं करेंगे तो जन्म जन्मांतर के पाप भी नहीं कटेंगे। रचयिता और रचना के आदि मध्य अंत का सारा स्वदर्शन चक्र तुम्हारी बुद्धि में फिरना चाहिए। तुम लाइट हाउस हो ना, एक आंख में शांति धाम, दूसरी आंख में है सुख धाम। उठते बैठते चलते फिरते अपने को लाइट हाउस समझो। अपने को लाइट हाउस समझने से अपना भी कल्याण करते हो, दूसरों का भी कल्याण करते हो। लाइट हाउस समझने से अपना भी कल्याण, दूसरों का भी कल्याण। बाबा भिन्न भिन्न युक्तियां बताते, जब कोई रास्ते में मिले तो उनको बताना है कि ये दुख धाम है, शांतिधाम सुखधाम चलना चाहते हो, ये इशारा देना है। क्या आप शांतिधाम सुखधाम चलना चाहते हो, ये इशारा देना है। लाइट हाउस भी इशारा देता है ना, रास्ता दिखाते हैं। तुमको भी सुखधाम शांतिधाम का रास्ता बताना है। दिन रात ये धुन होनी चाहिए। योग की ताकत से तुम किसको थोड़ा भी समझाएंगे तो उन्हें झट तीर लग जाएगा। आप में योग की ताकत है, थोड़ा भी किसी को समझाएंगे तो उनको झट तीर लग जाएगा। जिसको तीर लगता है एकदम घायल हो जाते हैं। पहले घायल होते हैं फिर बाबा के बनते हैं। बाबा को प्यार से तुम बच्चे याद करते हो तो बाबा को भी कशिश होती है। कई तो बिल्कुल याद ही नहीं करते।
तो बाबा को तरस पड़ता है। फिर भी कहते मीठे बच्चे उन्नति को पाते रहो, पुरुषार्थ कर आगे नंबर में जाओ। पतित पावन सदगति दाता एक ही बाप है, उस एक बाप को याद करो। पतित पावन सदगति दाता एक बाप है, उसे याद करो। सिर्फ बाप को नहीं, साथ साथ स्वीट होम को भी याद करो। सिर्फ स्वीट होम भी नहीं, मिल्कियत भी चाहिए, इसलिए स्वर्ग धाम को याद करना है। बाबा आए हैं मीठे मीठे बच्चों को परफेक्ट बनाने, तो ईमानदार बन, सच्चाई से अपनी जांच करनी है, हम कहाँ तक परफेक्ट बने हैं। ईमानदारी से अपनी जांच करो, कहाँ तक परफेक्ट बने हैं। परफेक्ट बनने की युक्ति भी बाबा बताते। मुख्य खामी है देह अभिमान की। देह अभिमानी अवस्था को आगे बढ़ने नहीं देता, इसलिए देह को भी भूलना है। बाबा का बच्चों में कितना लव रहता, बाबा बच्चों को देख हर्षित होते, तो बच्चों को इतनी खुशी में रहना चाहिए। बाबा बच्चों को देख हर्षित रहते हैं, बच्चों को भी इतनी खुशी में रहना चाहिए। बाबा को याद कर अंदर गदगद होना चाहिए। दिन प्रतिदिन खुशी का पारा चढ़ा रहना चाहिए। पारा चढ़ेगा याद की यात्रा से, वो आहिस्ते आहिस्ते चढ़ेगा। हार जीत होते होते फिर नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार कल्प पहले मिसल अपना अपना पद ले लेंगे। बाप दादा बच्चों की अवस्था को साक्षी होकर देखते हैं और समझाने भी देते हैं। बाप दादा दोनों का बच्चों पर बहुत लव है, क्योंकि कल्प कल्प लवली सर्विस करते हैं, बहुत प्यार से करते हैं। परंतु बच्चे अगर श्रीमत पर नहीं चलते तो बाप कर ही क्या सकते। अगर बच्चे श्रीमत पे नहीं चलते तो बाप कर ही क्या सकते हैं। बाबा को तरस तो बहुत पड़ता है, माया हरा देती है, बाप फिर खड़ा कर देते हैं। सबसे मीठे ते मीठा बाप वो है, कितना मीठा कितना प्यारा शिव भोला भगवान। 5 सेकंड अनुभव करें ज्योति बिंदु बाबा को देखते हुए, कितना मीठा कितना प्यारा शिव भोला भगवान। हमने देखा, हमने पाया शिव भोला भगवान। बाबा ने कहा अब तुम बच्चे जानते हो कितना मीठा कितना प्यारा शिव भोला भगवान। शिव भोला तो एक का ही नाम है। मीठे बच्चे, अब तुम बहुत बहुत वैल्यूएबल हीरा बनते हो। वैल्यूएबल हीरे जवाहरात जो होते हैं उनको सेफ्टी के लिए हमेशा बैंक में रखते हैं। तुम ब्राह्मण बच्चे भी वैल्यूएबल हो जो शिव बाबा की बैंक में सेफ्टी से बैठे हो। अब तुम बाबा की सेफ में अमर बनते हो। तुम काल पर विजय पहन रहे हो। शिव बाबा के बने तो सेफ हो गए, बाकी ऊंच पद पाने के लिए पुरुषार्थ करना है। दुनिया में मनुष्यों के पास कितना भी धन दौलत है, परंतु वो सब खत्म हो जाना है, कुछ भी नहीं रहेगा। तुम बच्चों के पास अभी कुछ भी नहीं, ये देह भी नहीं, ये भी बाबा को दे दी। तो जिनके पास कुछ नहीं है उनके पास जैसे कि सब कुछ है। जब अपना सब कुछ बाबा को दे दिया, सब कुछ दे दिया तो बाबा का जो कुछ है वो हमारा हो गया। तुमने बेहद बाप से सौदा किया ही है भविष्य नई दुनिया के लिए। कहते हो बाबा देह सहित ये जो कुछ कखपन है सब कुछ आपको देते हैं और आपसे फिर वहाँ सब कुछ लेंगे, तो तुम जैसे सेफ हो गए। अभी सब कुछ बाबा की तिजोरी में सेफ हो गया। तुम बच्चों के अंदर कितनी खुशी होनी चाहिए। बाकी थोड़ा समय है, फिर हम अपनी राजधानी में लेंगे। तुमको कोई पूछे तो बोलो वाह, हम बेहद बाप से बेहद सुख का वर्षा ले रहे हैं, एवर हेल्दी वेल्दी बनते हैं, हमारी सब मनोकामनाएं पूरी हो रही हैं कि बाबा कितना प्योर लवली है। वह आत्माओं को आप समान प्योर बनाते हैं। तुम जितना बाप को याद करेंगे उतना अथाह लवली बनेंगे। जितना याद करेंगे अथाह लवली बनेंगे। देवताएं कितने लवली हैं, जब तक भी उनके जड़ चित्रों को पूजते रहते हैं। तो अब तुम बच्चों को इतना लवली बनना है, कोई भी देहधारी कोई भी चीज़ पिछाड़ी को याद ना आए। बाबा आपसे तो हमें सब कुछ मिल गया। मीठे बच्चों को अपने साथ प्रतिज्ञा करनी चाहिए, हमारे से कोई ऐसा विकर्म ना हो जिससे दिल अंदर खाती रहे, हमसे कोई ऐसा विकर्म ना हो जो दिल खाती रहे। इसलिए जितना हो सके अपने को सुधारना है, ऊंच मर्तबा पाने का पुरुषार्थ करना है। नंबरवार तो है ही, ज्वारात में भी नंबरवार होते हैं, कोई में बहुत डिफेक्ट होते, कोई बिल्कुल प्योर होते। बाबा भी जोहरी है ना, तो बाप को एक एक रतन को देखना होता है, ये कौन सा रतन है, इनमें कौन सा डिफेक्ट है। बाबा एक एक रतन को देखते हैं, इस रतन में कौन सा डिफेक्ट है। अच्छे अच्छे प्योर रत्नों को बाप बहुत प्यार से देखेंगे। अच्छे अच्छे प्योर रत्नों को सोने के डिब्बे में रखना होता है। बच्चे भी खुद समझते हैं मैं किस प्रकार का रतन हूँ, मेरे में कौन सा डिफेक्ट है। अब तुम कहेंगे वाह सतगुरु वाह, जिसने हमें रास्ता बता दिया, वाह तकदीर वाह, वाह ड्रामा वाह, वाह सतगुरु वाह, वाह तकदीर वाह, वाह ड्रामा वाह। तुम्हारे दिल से निकलता शुक्रिया बाबा आपका, जो आप दो मुट्ठी चावल के बदले हमें सेफ्टी से भविष्य में सौ गुना रिटर्न देते हो। परंतु इसमें भी बच्चों की बड़ी विशाल बुद्धि चाहिए। बच्चों को अथाह ज्ञान धन मिलता है, खजाना मिलता है, तो अपार खुशी होनी चाहिए। जितना हृदय शुद्ध होगा औरों को भी शुद्ध बनाएंगे। योग की स्थिति से हृदय शुद्ध बनता है, योग की स्थिति से हृदय शुद्ध बन जाता है। तुम बच्चों को योगी बनने बनाने का शौक होना चाहिए। अगर देह में मोह है, देह अभिमान रहता है, समझो हमारी अवस्था बहुत कच्ची है। अगर देह अभिमान रहता है तो समझो हमारी अवस्था बहुत कच्ची है। देह अभिमानी बच्चे ही सच्चा डायमंड बनते हैं। इसलिए जितना हो सके देही अभिमानी बनने का अभ्यास करो, बाबा को याद करो। बाबा अक्षर बहुत मीठा है। बाबा बड़े प्यार से बच्चों को पलकों पे बिठा के साथ ले जाएंगे। बाबा बहुत प्यार से पलकों पे बिठा के बच्चों को ले जाएंगे। ऐसे बाबा की याद के नशे में चकनाचूर हो जाना चाहिए। बाबा को याद करते करते खुशी में ठंडे ठार हो जाना चाहिए। जैसे बाबा अपकारियों पे उपकार करते हैं, तुम भी फॉलो फादर करो, सुखदाई बनो। तुम बच्चे भी ड्रामा के राज को जानते हो। बाबा तुम्हें निराकारी, आकारी, साकारी दुनिया का सब समाचार सुनाते हैं। आत्मा कहती अभी हम पुरुषार्थ कर रहे हैं नई दुनिया में जाने के लिए। हम स्वर्ग में चलने के लायक जरूर बनेंगे, अपना और दूसरों का कल्याण करेंगे। अच्छा बाबा मीठे बच्चों को समझाते, बाप दुख हरता सुख करता है, तो बच्चों को भी सबको सुख देना है। बाबा का राइट हैंड बनना है। ऐसे बच्चे बाबा को प्रिय लगते हैं। शुभ कार्य में राइट हाथ को ही लगाते हैं। कोई शुभ कार्य होता है तो राइट हाथ को ही लगाते हैं। बाबा कहते हैं हर बात में राइटियस बनो, एक बाप को याद करो तो अंत मते सुगति हो जाएगी। इस पुरानी दुनिया से ममत्व मिटा दो, ये तो कब्रिस्तान है। धंधा धोरी बच्चों आदि के चिंतन में मरे तो मुफ्त अपनी बर्बादी कर देंगे। शिव बाबा को याद करने से तुम बहुत आबाद होंगे। देह अभिमान में आने से बर्बादी हो जाती है, देह अभिमानी बनने से आबादी हो जाती है। धन की भी बहुत लालच नहीं रखनी चाहिए, उसकी फिक्रात में शिव बाबा को ही भूल जाते हैं। धन बहुत होता है तो उसके फिक्रात में शिव बाबा को ही भूल जाते हैं। बाबा देखते सब कुछ बाबा को अर्पण कर फिर हमारी श्रीमत पर कहाँ तक चलते हैं। शुरू शुरू में बाबा ने भी ट्रस्टी को दिखाया, सब कुछ ईश्वर अर्पण कर खुद ट्रस्टी बन गया। बस ईश्वर के काम में ही लगाना है, विघ्नों से कभी डरना नहीं। जहाँ तक हो सके सर्विस में अपना सब कुछ सफल करना है। जहाँ तक हो सके सेवा में अपना सब कुछ सफल करना है। ईश्वर अर्पण कर ट्रस्टी बनकर रहना है। अच्छा, अव्यक्त महावाक्य 1977, 1977 के सभी आवाज से परे अपने शांत स्वरूप स्थिति में स्थित रहने का अनुभव बहुत समय से कर सकते हो। आवाज में आने का अनुभव ज़्यादा कर सकते हो या आवाज से परे रहने का अनुभव ज़्यादा कर सकते हो। जितना लास्ट स्टेज कर्मातीत स्टेज समीप आती जाएगी उतना आवाज से परे शांत स्वरूप की स्थिति अधिक प्रिय लगेगी। इस स्थिति में सदा अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति हो। आवाज से परे की स्थिति में अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति हो। इस अतीन्द्रिय सुख में स्थिति द्वारा अनेक आत्माओं का सहज ही आह्वान कर सकेंगे। ये पावरफुल स्थिति विश्व कल्याणकारी स्थिति कही जाती है। जैसे आजकल साइंस के साधनों द्वारा सब चीज़ें समीप अनुभव होती जाती हैं। दूर की आवाज़ टेलीफोन के साधन द्वारा समीप सुनने में आती है। टीवी दूरदर्शन द्वारा दूर का दृश्य समीप दिखाई देता है। ऐसे ही साइलेंस की स्टेज द्वारा कितना भी दूर रहती हुई आत्मा को संदेश पहुंचा सकते हो। वो ऐसे अनुभव करेंगे जैसे साकार में सम्मुख किसी ने संदेश दिया है। दूर बैठे भी आप श्रेष्ठ आत्माओं के दर्शन, प्रभु के चरित्रों के दृश्य ऐसे अनुभव करेंगे जैसे कि सम्मुख देख रहे हैं। संकल्प के चित्र द्वारा देखेंगे, अर्थात आवाज से परे संकल्प की सिद्धि का पार्ट बचाएंगे। लेकिन इस सिद्धि की विधि है ज़्यादा से ज़्यादा शांत स्वरूप स्थिति में स्थित रहना। इसलिए कहा जाता साइलेंस इज गोल्ड, इसे गोल्डन एज स्टेज कहा जाता। इस स्टेज पर स्थित रहने से कम खर्च बालानशीन बनेंगे। समय रूपी खजाना, एनर्जी का खजाना, स्थूल खजाना सबसे कम खर्च बालानशीन हो जाएंगे। इसके लिए एक शब्द याद रखो, वो एक शब्द है बैलेंस। हर कर्म में, हर संकल्प, बोल, संबंध, संपर्क में बैलेंस हो तो बोल, कर्म, संकल्प, संबंध व संपर्क साधारण की बजाय अलौकिक दिखाई देगा, अर्थात चमत्कारी दिखाई देगा। हर एक के मुख से, मन से ये आवाज़ निकलेगा, ये तो चमत्कार है। समय के प्रमाण स्वयं के पुरुषार्थ की स्पीड और विश्व सेवा की स्पीड तीव्र गति की चाहिए, तब विश्व कल्याणकारी बन सकेंगे। विश्व की अधिकतर आत्माएं बाप की और आप इष्ट देवताओं की प्रत्यक्षता का आह्वान ज़्यादा कर रही हैं और इष्ट देव उनका आह्वान कम कर रहे हैं। इसका कारण क्या है? अपने हद के स्वभाव संस्कारों की प्रवृत्ति में बहुत समय लगा देते हो। जैसे अज्ञानी आत्माओं को ज्ञान सुनने की फुर्सत नहीं, वैसे बहुत समय से ब्राह्मणों को भी इस पावरफुल स्टेज पर स्थित होने की फुर्सत नहीं मिलती। इसलिए अभी ज्वाला रूप बनाने की आवश्यकता है। बाप दादा हर एक की प्रवृत्ति को देख मुस्कुराते हैं, कैसे टू मच बिजी हो गए।
बाबा को बड़ा अंदर में आता है कि मेरे बच्चे और कैसे बिज़ी हो गए, टू मच बिज़ी हो गए, बहुत बिज़ी रहते हो ना। वास्तविक स्टेज में सदा फ्री रहेंगे। जो आपकी वास्तविक स्टेज है उसमें आप सदा फ्री रहेंगे, सिद्धि भी होगी और फ्री भी रहेंगे। जब साइंस के साधन धरती पर बैठे हुए स्पेस में गए हुए यंत्र को कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे चाहें जहाँ चाहें वहाँ मोड़ सकते हैं, तो साइलेंस की शक्ति स्वरूप इस साकार सृष्टि में श्रेष्ठ संकल्प के आधार से जो सेवा चाहें, जिस आत्मा की सेवा करना चाहें वो नहीं कर सकते। लेकिन पहले अपनी अपनी प्रवृत्ति से परे अर्थात उपराम रहो। साइलेंस की शक्ति स्वरूप इस साकार सृष्टि में श्रेष्ठ संकल्प के आधार से जो सेवा चाहें, जिस आत्मा की करना चाहें वो नहीं कर सकते, लेकिन पहले अपनी प्रवृत्ति में परे अर्थात उपराम रहो। जो सब खजाने सुनाए स्वयं के प्रति नहीं, विश्व कल्याण प्रति यूज करो। जो भी खजाने हैं विश्व कल्याण प्रति प्रयोग करो। समझा क्या करना है? आवाज़ द्वारा सर्विस, स्थूल साधनों द्वारा सर्विस, आवाज़ से परे सूक्ष्म साधन, संकल्प की श्रेष्ठता, संकल्प शक्ति द्वारा सर्विस का बैलेंस प्रत्यक्ष रूप में दिखाओ, तब विनाश का नगाड़ा बचेगा। समझा? प्लान्स तो बहुत बना रहे हो, बाप दादा भी प्लान बता रहे हैं। बैलेंस ठीक ना होने के कारण मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है। विशेष कार्य के बाद विशेष रेस्ट भी लेते हो ना। फाइनल प्लान में अथकपन का अनुभव करेंगे। अच्छा, ऐसे सर्व शक्तियों को विश्व कल्याण प्रति कार्य में लगाने वाले संकल्प के सिद्धि स्वरूप स्वयं की प्रवृत्ति से स्वतंत्र सदा शांत शक्ति स्वरूप स्थिति में स्थित रहने वाले सर्वश्रेष्ठ आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। वरदान है साइलेंस की शक्ति द्वारा नई सृष्टि की स्थापना के निमित्त बनने वाले मास्टर शांति देवा भव। साइलेंस की शक्ति द्वारा नई सृष्टि की स्थापना के निमित्त बनने वाले मास्टर शांति देवा भव। साइलेंस की शक्ति जमा करने के लिए इस शरीर से परे और शरीरी हो जाओ। ये साइलेंस की शक्ति बहुत महान शक्ति है, इससे नई सृष्टि की स्थापना होती है। तो जो आवाज़ से परे साइलेंस रूप में स्थित होंगे वो स्थापना का कार्य कर सकेंगे। इसलिए शांति देवा अर्थात शांत स्वरूपन अशांत आत्माओं को शांति की किरणें दो, विशेष शांति की शक्ति को बढ़ाओ। सबसे बड़े ते बड़ा महादान है ये, सबसे बड़ी प्रिय शक्तिशाली वस्तु है। कौन सी? शांति। शांत स्वरूप बनो, शांति देवा बन, शांति की किरणें फैलाओ।
स्लोगन, हर आत्मा व प्रकृति के प्रति शुभ भावना रखना ही विश्व कल्याणकारी बनना है। सर्व आत्माओं के प्रति, प्रकृति के प्रति शुभ भावना रखना ही विश्व कल्याणकारी बनना है। आज संपूर्ण ब्रह्मा बाप सामने रहे और एक प्रतिज्ञा, हमें भी आप जैसा संपन्न और संपूर्ण बनना है। हमें भी आप जैसा शांति दूत बन सबको शांति का दान देना है। देखे ब्रह्मा बाप को, उनकी भ्रिकुटी में ज्योति बिंदु शिव बाबा चमक रहे हैं। बाबा सब बच्चों का आह्वान कर रहे हैं, आओ बच्चे, मीठे बच्चे, प्यारे बच्चे, शांति देवा भव। बाबा से दृष्टि लेते दृढ़ संकल्प करें, हम भी आपके साथ स्थापना के कार्य में पूर्ण मददगार बनेंगे। शांत स्वरूप स्थिति में रहकर चारों ओर शांति की किरणें फैलाएंगे। मैं मास्टर शांति देवा हूँ, शांति दूत हूँ। वाह बाबा वाह, वाह सतगुरु वाह, वाह ड्रामा वाह। शुक्रिया। ओम शांति शांति शांति।